फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम क्लास दस के हिंदी का एक इम्पोर्टेंट टॉपिक को यहाँ पे कंप्लीट करेंगे, जहाँ से आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में हंड्रेड परसेंटेज सवाल बनते रहते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पे आज हम अलंकार को देखेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पे अलंकार के बारे में बता देते हैं कि आपको अलंकार पहचानने का एक ज़बरदस्त trick भी साथ में बताएंगे। फिर इसके अलावा फ्रेंड्स, आपको अलंकार से किस प्रकार के प्रश्न आपके पेपर में बनते हैं, कौन सा प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में आ चुका है, उन सभी प्रश्नों को यहाँ पे कंप्लीट करेंगे। ठीक है, तो फ्रेंड्स चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे पहले पढ़ते हैं अलंकार। अलंकार के बारे में पढ़ा जाए फ्रेंड्स तो देखिए आपका क्या है कि अलंकार का शाब्दिक अर्थ होता है आभूषण। तो फ्रेंड्स यहीं से आपका एक प्रश्न बन जाता है कि अलंकार का शाब्दिक अर्थ क्या होता है, तो अलंकार का शाब्दिक अर्थ होता है आभूषण। फ्रेंड्स यदि आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब करें, जिससे कोई भी वीडियो यदि हम अपलोड करते हैं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। ठीक है, चलिए अब अलंकार से अगला पॉइंट देखते हैं। तो जो अलंकार होता है फ्रेंड्स, अलंकार दो शब्दों से मिलकर बना होता है, अलम और कार से। ठीक है, तो इस प्रकार अलंकार दो शब्दों से मिलकर बना है, अलम और कार से। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं कि अलंकार की परिभाषा क्या है। तो भाषा को शब्द एवं शब्द के अर्थ से सुसज्जित एवं सुंदर बनाने और आनंद प्रदान करने वाली जो प्रक्रिया होती है उसे ही क्या कहते हैं फ्रेंड्स, अलंकार कहते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे अलंकार के प्रकार को देखते हैं। फ्रेंड्स देखिए अलंकार का प्रकार, तो अलंकार तीन प्रकार के होते हैं। तो फ्रेंड्स आपका एक प्रश्न यहाँ से बनकर तैयार हो जाता है कि अलंकार के कितने प्रकार हैं, तो अलंकार के तीन प्रकार हैं। फ्रेंड्स आप वीडियो को लास्ट तक देखें, जिससे आपको अंत में आपको मोस्ट इम्पॉर्टेंट बहुविकल्पी प्रश्न भी कराने वाले हैं। अब देखिए यहाँ पे अलंकार जो है इसके तीन प्रकार कौन कौन से हैं, पहला शब्दालंकार, दूसरा अर्थालंकार, उभय अलंकार। फ्रेंड्स देखिए आपके जो सिलेबस में अर्थ अलंकार ही है और अर्थ अलंकार से ही आपके बोर्ड के एग्जाम में सवाल आएंगे। यहाँ पे हम अर्थ अलंकार के बारे में ही पढ़ा जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे अर्थ अलंकार क्या है, तो देखिए फ्रेंड्स अर्थालंकार के प्रकार को पढ़ना है तो अर्थालंकार के यहाँ तीन प्रकार हैं और इसी प्रकार को ही आपके बोर्ड के एग्जाम में इम्पोर्टेंट है। देखिए यहाँ पे उपमा अलंकार, रूपक अलंकार और उत्प्रेक्षा अलंकार। फ्रेंड्स यहाँ पे उपमा अलंकार, रूपक अलंकार, उत्प्रेक्षा अलंकार को पहचानने का एक ज़बरदस्त trick भी है, उसको आपको साथ में बताएंगे। ठीक है, तो पहले चलिए इसके बारे में पढ़ते हैं। फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे आपका क्या है, उपमा अलंकार। तो उपमा अलंकार के बारे में यहाँ पढ़ लिया जाए। जब किसी वस्तु का वर्णन करने के लिए उससे अधिक प्रसिद्ध वस्तु से गुण, धर्म आदि के आधार पर उसकी समानता की जाती है, तब वहाँ पर कौन सा अलंकार होता है फ्रेंड्स, उपमा अलंकार होता है।
देखिए फ्रेंड्स, इसका कहने का मतलब है कि यदि कोई दो वस्तु ले लें या दो व्यक्ति, तो यहाँ पे दो व्यक्ति को लेके आपको समझाते हैं। जैसे मान लीजिए एक व्यक्ति ये है और एक व्यक्ति आपका ये है, तो यहाँ पे कहेंगे कि जैसे पहला व्यक्ति है ये दूसरे व्यक्ति से क्या है, बहुत ज़्यादा श्रेष्ठ है, या कहेंगे इसमें गुण और धर्म में क्या है, एक दूसरे के समान है। यहाँ पे कौन सा अलंकार हो जाएगा आपका, उपमा अलंकार हो जाएगा। चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे इसके उदाहरण को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आप उदाहरण याद रखिएगा, उदाहरण नहीं भी याद रहेगा फ्रेंड्स तो आप वाक्य को देख के पहचान सकते हैं, आपको इसका trick भी बताएंगे। चलिए देखते हैं। देखिए यहाँ पे क्या है कि मुख मयंक सब मंजू मनोहर, ये उपमा अलंकार का उदाहरण है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे क्या होता है कि जिसकी तुलना किया जाता है, पहले इसको देख लेते हैं। यहाँ पे क्या है आपका, उपमेय क्या है, मुख है, उपमान क्या है आपका, चंद्रमा, समान धर्म क्या है, मनोहर, वाचन शब्द क्या है, सम। तो फ्रेंड्स देखिए इस प्रकार से उपमा के, उपमा जो अलंकार उसके कितने तत्व हैं, तो उपमा अलंकार के टोटल कितने तत्व हैं, चार। देखिए कौन कौन सा, उपमेय है, उपमान है, समान धर्म है, वाचन शब्द, ये चार तत्व हैं। ठीक है, अब इन चारों तत्वों के बारे में देखते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे क्या है, उपमेय किसे कहते हैं, जिसका वर्णन होता है उसे उपमेय कहते हैं। जैसे यहाँ पे मुख का क्या हो रहा था, उप वर्णन किया जा रहा था, यहाँ पे मुख आपका उपमेय हो जाएगा। यहाँ पे उपमान क्या है, जिससे तुलना की जाती है उपमान। तो फ्रेंड्स यहाँ मुख की तुलना किससे किया जा रहा था, मयंक, और मयंक का मतलब होता है फ्रेंड्स चंद्रमा। तो यहाँ पे मुख की तुलना किससे किया जा रहा है, चंद्रमा से। तो इस प्रकार उपमान क्या हो जाएगा, चंद्रमा। साधारण धर्म, उपमेय और उपमान का समान गुण या विशेषता को व्यक्त करने वाला शब्द जो होता है क्या कहलाता है, साधारण धर्म। तो इसमें मनोहर क्या था आपका, साधारण धर्म है। मनोहर जो यहाँ पे प्रयोग किया गया, मनोहर ना क्या था उस वाक्य में, साधारण धर्म। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे वाचन शब्द क्या है, तो फ्रेंड्स देखिए वाचन शब्द जो होता है उपमा अलंकार की पहचान बताता है। ठीक है, यहाँ पे याद रखिएगा कि सा, सी, तुल्य, सम, सरिस, जैसा, ज्यों और के समान, यदि ये शब्द किसी वाक्य में आता है तो वह कौन सा अलंकार होता है, उपमा। और यही फ्रेंड्स जो आपके यहाँ पर शब्द दिए हैं, इन शब्दों को ही देख के आप पहचान कर सकते हैं कि वो उपमा अलंकार है। और यही इस उपमा अलंकार का क्या है, trick है। इसको शब्द को बस याद रखिएगा। देखिए फ्रेंड्स, आपको प्रश्न कराएंगे ना तो इसका प्रयोग करके आप समझाएंगे कि देखिए आप इस तरह पहचान कर सकते हैं कि आपका उपमा अलंकार है। इन शब्दों को आप जरूर याद रखिएगा। अब देखिए फ्रेंड्स, अगला अलंकार आपका है रूपक अलंकार। रूपक अलंकार में क्या है कि जब उपमेय और उपमान में भेद होते हुए भी दोनों में अभिन्नता प्रकट की जाए और उपमेय को उपमान के रूप में दिखाया जाए तो वहाँ पे रूपक अलंकार होता है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अभिन्नता का मतलब होता है समानता। क्या होता है? समानता। ठीक है, यानी इसका मतलब हुआ कि जब उपमेय और उपमान में भेद होते हुए भी उन दोनों में क्या किया जाए, समानता प्रकट की जाए तो वहाँ पे रूपक अलंकार होता है। ठीक है, इसको आप प्रॉपर लिख लीजिए। अब देखिए फ्रेंड्स, इसके उदाहरण को देखते हैं। इसका उदाहरण क्या है फ्रेंड्स, इसको याद भी रखिएगा कि चरण कमल बंदो हरिराई। ठीक है, यहाँ पे चरण क्या है, जैसे चरण मतलब पैर ना, और कमल मतलब कमल का फूल। ठीक है, तो मतलब हरि मतलब भगवान हुए, तो हरि के चरण में कमल के फूल को सुशोभित करना, तो ये क्या होता है, उपमेय रूपक अलंकार का उदाहरण है। देखिए उपमेय क्या है, चरण है जिसका वर्णन किया जा रहा है। चरण के क्या किया जा रहा है, वर्णन किया जा रहा है। उपमान किससे किया जा रहा है, कमल से। तो इस प्रकार से क्या हो रहा है, कमल उपमान हो जाएगा, उपमेय क्या हो जाएगा, चरण हो जाएगा। ठीक है, एक और उदाहरण देख लेते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पे देखेंगे मैया मैं तो चंद्र चंद्र खिलौने ले आया हूँ। यहाँ चंद्र का मतलब चंद्रमा, खिलौने का मतलब आपका क्या हो, खिलौना। तो इस प्रकार से चंद्र क्या हो जाएगा, देखिए चंद्र का चंद्रमा की क्या करा किया जा रहा है, वर्णन किया जाता है, इसलिए ये उपमा हो जाएगा। क्या होगा, उपमेय होगा। क्या सा अलंकार होगा, उपमेय। और किससे तुलना किया जा रहा है, खिलौने से, तो ये क्या हो जाएगा आपका, उपमान हो जाएगा। अब समझ में आ गया होगा फ्रेंड्स। अब चलिए फ्रेंड्स अगले अलंकार को देखते हैं। अगला अलंकार है उत्प्रेक्षा अलंकार। ठीक है, अब देखिए फ्रेंड्स, उत्प्रेक्षा अलंकार को पहचानने के एक ज़बरदस्त trick है। यदि आप जो बताएंगे उसको याद रखेंगे तो आप आसानी से पहचान कर सकते हैं। देखिए क्या है उत्प्रेक्षा अलंकार में कि जब उपमान से भिन्नता जानते हुए भी उपमेय में उपमान की संभावना को व्यक्त की जाती है, वहाँ पे उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। देखिए फ्रेंड्स, इसका trick क्या है या पहचान कहिए या यही इसका trick है। इन शब्दों को देख के जिस वाक्य में ये शब्द रहेंगे उसको देख के आप पहचान कर सकते हैं। देखिए मनु, मानो, मनो, मनहु, जनु, जानो, यदि ये शब्द किसी वाक्य में आते हैं तो वो आपका उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे इसके उदाहरण को देखते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे जब उदाहरण देखेंगे आप तो सोहत ओढ़ी पीत पात श्याम सलोने गात, मनहु नीलमणि शैल पर आतवी प्रयुक्त प्रभात। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, मनहु आ गया ना, जब मनहु आ गया तो कौन सा अलंकार होगा आपका, उत्प्रेक्षा अलंकार, जो कि अभी बताया बताया आपको। मनु आ जाए, मनु आए, मानो आए, मनहु आए, जनु जानो आए, ये शब्द क्या होता है, उत्प्रेक्षा अलंकार की पहचान कराता है। दूसरा है चली मनो आगन कठी ताते राते पाए, यहाँ मनो शब्द है तो कौन सा अलंकार हो जाएगा आपका, उत्प्रेक्षा। ठीक है, अब फ्रेंड्स देखिए, आपको बहुविकल्पी प्रश्न कराने से पहले आपको बताते हैं कि देखिए आपके जो दो हज़ार चौबीस में बोर्ड का एग्ज़ाम होने वाला है उसमें अलंकार से बहुविकल्पी प्रश्न ही आएगा। लॉन्ग क्वेश्चन आने का चांस बहुत कम है, तो आपसे कौन सा प्रश्न आएगा, बहुविकल्पी प्रश्न ही आने वाला है। यदि लॉन्ग क्वेश्चन देता है तो यही उत्प्रेक्षा, रूपक और उपमा अलंकार में से तीनों अलंकार में से कोई एक ही अलंकार देगा, उसका परिभाषा लिखना रहेगा और आपको एक उदाहरण लिखना होता है। ठीक है, अब चलिए देखते हैं बहुविकल्पी प्रश्न। यहाँ पे देखिए आपके मोस्ट इम्पोर्टेंट बहुविकल्पी प्रश्न है, इन प्रश्नों का आप याद जरूर रखिएगा। यहाँ पे देखिए पहला है अलंकार का शाब्दिक अर्थ है। ऑप्शन है आभूषण होगा, आकर्षण होगा, सौंदर्य होगा या प्रकृति होगा। तो फ्रेंड्स अभी आपको पता है अलंकार का अर्थ क्या होता है, आभूषण होता है। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स जो दूसरा नंबर का सवाल है, आपके जो दो हज़ार तेईस का बोर्ड का एग्ज़ाम हुआ है फ्रेंड्स, उसमें ये सवाल आ चुका है बहुविकल्पी में ही। देखिए क्या है कि पीपर पात सरिस मंडोला उपर्युक्त पंक्ति में कौन सा अलंकार है। तो फ्रेंड्स देखिए आपको बताए थे कि आपको सा आ जाए, सरिस आ जाए, के समान शब्द आता है तो कौन सा अलंकार होता है। तो देखिए सरिस आया है तो उपमा अलंकार होगा। कौन सा अलंकार होगा फ्रेंड्स? उपमा। इस प्रश्न का सही जवाब होगा बी वाला ऑप्शन करेक्ट। देखिए आप शब्द को देख के कितना आसानी से आप अलंकार को पहचान कर ले रहे हैं। ठीक है, अब चलिए यहाँ पे अगला देख रहे हैं क्या है। यहाँ पे देखना है कि अलंकार कितने प्रकार के होते हैं। ऑप्शन है चार होंगे, दो होंगे, तीन होंगे या पाँच। तो फ्रेंड्स आपको अलंकार के बारे में पता है कि अलंकार के कितने प्रकार हैं, तीन प्रकार हैं। इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल है, देखिए क्या है आपका कि मुख मयंक सब मंजू मनोहर पंक्ति में कौन सा अलंकार है। ऑप्शन है उपमा होगा, रूपक हो, उभय अलंकार होगा, रूपक हो या अनुप्रास होगा। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे दिया है सम, तो ये किसका पहचान दे रहा है, उपमा अलंकार का पहचान दे रहा है। ठीक है, आपको बताया भी, उनको याद रखिएगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल आपका है कि चली मनो आगन कठी ताते राते पाए में अलंकार है। तो देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, मनो, मनो आ जाए, मनहु आ जाए, जनु जानो आ जाए, तो ये शब्द कौन सा, अरे किसका पहचान दिलाता है, उत्प्रेक्षा का। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा उत्प्रेक्षा अलंकार। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपका अगला है छठवां नंबर का कि उपमा अलंकार के कितने अवयव या अंग होते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए उपमा अलंकार कितने अंग होते हैं, बताए थे आपका चार अंग होते हैं। कितने? चार। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा डी वाला। आपका अगला सवाल है सातवां नंबर का फ्रेंड्स कि चरण कमल बंदो हरिराई। तो फ्रेंड्स आपको बताया ना अभी कि हरि के पद में जो हरि भगवान है उसके चरण चरण जो है उसमें कमल का फूल को क्या किया जा रहा है, सुशोभित, यानी उसकी तुलना किया जा रहा है। इसका सही जवाब कौन सा होगा, रूपक अलंकार, जो कि आपको बताए भी हैं। चलिए अगले नंबर का देखते हैं और आठवां नंबर का सवाल कि जो वाक्य में प्रयुक्त होकर उसके अर्थ को चमत्कृत या अलंकृत करता है उसे क्या कहते हैं। देखिए फ्रेंड्स यहाँ अर्थ है ना, अर्थ को अलंकृत या सुशोभित करता है तो वहाँ पे आपका अर्था अलंकार ही होता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपके मोस्ट इम्पॉर्टेंट बहुविकल्पी प्रश्न भी करा दिए और आपको अलंकार का मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो टॉपिक है उन टॉपिकों को भी कंफर्म करा दिए। तो फ्रेंड्स यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक अपने फ्रेंड्स के पास शेयर भी करें।